Hey what's up guys, मेरा नाम है और आजी और आप देख रहे है टैकी लेंज जैसे कि आप सभी को बताएं, literally सभी को बताएं कि Asus Zenfone Max Pro M1 और Max Pro M2 के लिए Android 10 का Beta Update रिलीज हो चुका है जो कि मतलब ऐसे phones पे नहीं मिल रहे हैं, यह Asus की website पे अपलेबल है वहाँ पर मैंने आप लोगो explain करा था कि Beta basically testing में होता है और इसमें काफी सारे bugs होते हैं, तो बीटा में काफी सारे bugs तो होते हैं इसलिए इसको सारे users try नहीं करते हैं, बट मतलब जिसको basically नए features होगे रहे हैं रखना होता है, जिनको मतलब ऐसा patience नहीं होते हैं, जिनमें थोड़ी वो उनको बहुत ज्यादा urgent होता है कि हम भाई क्या है features हम लोग को check करनी है, वो सारे लोग मतलब इसको फटाक से download कर लेते हैं and देखी भी लेते हैं कि क्या-क्या features वो गड़ा है, बट मेरे जैसे जिनके पास एक phone से या फिर आप बोल सकते हो, आपके पास अगर आप सिर्फ एक ही phone है या फिर अगर आपके पास यह Max Pro M2 यही एक primary phone इसके लाओ और कोई phone नहीं है तो इसमें आप फटाक से बीटा जो software है इसको install नहीं करोगी क्योंकि बहुत ज्यादा मतलब ऐसा risk सा रहता है कि कुछ हो गया तो भाई secondary phone है नहीं backup के लिए तो इन केस में सभी लोग मतलब normal एक user अगर हम बोले तो मतलब stable version का वेट करते हैं तो इसी के बारे हम लोग बात करने वाले कि Max Pro M1 Thank you Thank you तो Max Pro M1 और Max Pro M2 में Android 10 का stable update कब मिलेगा beta update तो आ चुका है चार जाटाम वेस्ट नहीं करता है फटावड़ीटो को स्टार्ट हो देता है और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चानल में ने हो और पहली बार आयो तो आर वीडियो को पूरा देखना देखने के बाद अगर आपको कहीं भी वीडियो के रिगार्डिंग कुछ भी complaint हो या फिर feedback हो तो उसको आप comment section में जुरूर बता देना मैं उसको अगले वीडियो में जुरूर इंप्रूब करूँगा सबसे पहले तो मतलब बात कर लेते हैं कि कब आपको एंडूइट 10 का स्टेवल अपडेट देखने को मिलेगा मैक्स प्रो एंवन और मैक्स प्रो एंटू में तो आपको मैंने गूगल कर आए थोड़ी बूट रिसर्च करिया और इन सब्सक्राइब और इन सब्सक्राइब जाएंगे आप जाखर पर सकते हो इन सब्सक्राइब के जो एंडूइट 10 है स्टेवल वाला वह आपको मैक्स परो मर मैक्स परो में मिट फेबुरी में देखने को मिल सकता है या फिर अगर दीला मतलब डीले हुआ तो अगर दीले हुआ तो यह आपको फेबुरी के या फिर बीच-बीच में देखने को मिल जाएगा मतलब यह सारी मतलब के इसको आप क्या गोलता हो एक टाइप से यह थोड़ी पूर्ट लिक्स निकल के आए कि इस डेट में इस डेट एक्ट डेट तो नहीं है बट यहां पर अंजाज़ा लगा गया गया कि इस तारीक के इस से ख़डारीक के अंदर आपको यह सारी श्टेवल अपडेट वगए देखने को मिल जाएगे अगर हम बात करें मतलब बीटा अपडेट के बारे में तो काफी जारी मिक्स फीलिंग जाहिए जैसे मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में रायका हा था आपको काफी जारे काफी लोगों का मतलब देख रहा हूँ कि उनके जो मेंसेजर्स आते हैं इंस्टागेराम पी जाफी फेसबुक पर मैक्स प्रैम को गर गरूप है जो टेली ग्राम का गरूप है इनमें मतलब जब मैं स्क्रोल कर रहा हूँ तो मतलब भाई ऐसुस की जो गुरूप एस पे मतलब ऐसे तबाही मचे रहे है कि हाद तरब बीटा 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 चल रहा है तो वहाँ पर प्राइड़ेटी में जादा देखा हूँ कि लोगों मतलब प्राइड़ेट करनी पट रहे है जिन्होंने बीटा अपडेट कर रहा है बट कुछ-कुछ लोगों को बिलकुल प्राइड़ेट नहीं है तो लास्ट वीडियो जिसमें बनाया थे काफी लोग मतलब में को कॉमेंट कर रहे थे कि यह सीन नहीं है ऐसा कुछ भी बॉक्स हो ग काफी लोग ट्विक्स वगयरा करते हैं अपनी फोन में चामरा टू एपी आइड़ करते हैं या फिर फूल नविगेशन जेस्चर यूज़ करने के लिए कमांड वगयरा रन करते हैं बट मतलब यह बहुत जादा मित है बहुत बड़ा मित है मतलब जो मैं अभी क्लियर करत ना तो आप इसको रूट कर रहे हो ना एक्सक्रा कुछ चीज इसमें आप एड़ कर रहे हो जो फीचर इसमें है जो कि by default है उसको आप इनेबल कर रहे हो तो इसके चलते कुछ बॉक्स आनी कि ऐसे चांस नहीं है पिछली वीडियो मैं एक चीज गलत बोल देती है उसके लि इसके पहले काफिया जहमेला हो रहा थे कि camera to API enabled नहीं हो रहा है यह वगेरा हो जो driver अपनी PC में अच्छे से काम नहीं कर रहा है या फिर डिवाइस रिकोगनाइज नहीं कर रहा है तो अप्डेट के बाद ऐसा कुछ भी जहमेला नहीं होगा फिलाल के लिए beta update में आपको camera to API by default enabled देखने को मिल जाता है तो बस आपको Gcam का application install करना है और भाई तबहाई photos बगरे ले लिए और फिलाल के लिए Gcam के बारे में बात करें तो सारी Gcam perfectly work नहीं कर रही है जो Android 10 है उस पर बस कुछ-कुछ Gcam इसमें work कर रही है किसी-किसी का processing इंटम 10 minute ले रहा है तो किसी-कि अटकी जा रहा है यह सारी इसो मेरे पास आई है तो अगर आपने नहीं कर रहा है तो मत करो यार मतलब इतना तो वेट करी सकते हो अभी अपडेट करोगे थोड़ा बर गड़बट हो या डेटा वेटर लॉस हो गया तो थोड़ी बर दिक्कत हो सकती है ना हो तो बहुत क्यूंकि मैं पर्सनल्ली वैट करना वाला हूं मतलब में को इतनी जल्दी कुछ है नहीं अपडेट करनी को क्योंकि में को मतलब इक डिवाइस है तो में को आराम से सांती से जाना तो अगर सेकंड़री डिवाइस होता तो मैं फटाकस अपडेट करकी मतलब 0-100 आपको कर देना और मैं आपसे मिलता हूं अगले वाली वीडियो में तब तो कि लिप बाबाई टेक क्येर